नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों इस पेड़ के नीचे है दस कडूर का धन प्रंतु आपको केशे मिलेगा जानने के लिए आज की इस वीडियो को शुरूश लिकर अंध तक जरूर दिखेगा जिया दोस्तों दोस्तों अवह श्रूर को बता दे कि अब आप की जुनकाल में बहुत घुजे की बड़ा शमतकार होने वाले हैं जीया दोस्तों हम आप श्रूर को सबकर दे कि अब आप श्रूर kriegen की कि ने लिएए जिया दोसों हम आप शिबी को बता दें कि पिछले कई शमयों से आपकी जुनकाल में लगातार दुख, शमर्शाय और परिशानियां ही चल रही थी कभी भी उम्मिद की नई किरन आप शुबी की जुनकाल पर नहीं जगी और दोस्तों आप अपने जुनकाल में बहुत ज़्यादा प्रिशान हो गए लेकिन दोस्तों आप शुबी को बता दे कि आप यह बात तो जानते हैं कि भगवान के घर देर है अंधेर नहीं है जो दोस तो इनका जीवन ही बदल जाता है जो अरब शुबी की जुनकाल में जो गरहों के स्थिति बनने वाली है जो ग्रह में गोजर होने वाले हैं आपको बहुत भड़ा दन देने वाले गरव है जिन के पास दस कड़ोरों का भी धन है अगर आप इनकी पहचान कर लेंगे तो द दोस्तों आज की वीडियो में हम आप शुभी को यह बात बताएंगे कि यह पेड़ कौशा पेड़ है किस जगह पर है और इनकी पहचान आप केश्य कर सकते हैं केश्य यह पेशा आपको प्राप्त हो शकता है धन केश्य आपको मिल सकता है शुभी जनकारियां पूरी तरह ग बहुत ज़्यदा प्रशन होगी और धन की कमी आपके जुनकाल पर कभी भी नहीं होगी तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा थोड़ा सभी मिश ना करें नहीं तो दोस्तों आप इस धन शेव अंचित रह शकते हैं इसलिए दोस्तों वीडियो को सुरू से लेकर अंत तक ज़रू देखिएगा जया दोस्तों उसे पहले दोस्तों जो भी मालक्षमी के सच्चे भक्ते हैं दोस्तों वीडियो को एक प्यारा लाइक ज़रू करें और कमेंट बोक्ष में सच्चे मंस से लिए जय मालक्षमी का अश्रीबाद आप शभी को प्रापत होगा जय शिम्रन क्यों करें जो इंसान मौज मस्ति करता है विर्द्य तो उसकी भी होगी तो दोस्तों भगवान श्री किस जिने और जुन से कहा कि है पार्थ बिल्ली जब चूहे को पकड़ती है तो दातों से पकड़कर उसे मार कर खा जाती है लेकिन जब उन्हीं दातों से जब वही है मौ भी वही है पर परिणाम अलग अलग होता है ठीक उशी प्रकार मिट्यू श्रभी क्यों होगी पर एक प्रभु के धाम में और दुसरा चौरासी के चकर में जीया दोस्तों तो दोस्तों भगवान श्री किष्ण का हिया घ्यान अगर आपको सच्चा लगा हो इन के लिए कमेंड बॉक्ष में लिख दें जैश्री कृष्णा राधे राधे तो आई दोस्तों से शाथ बात करते हैं कि अब आप श्रभी की जुनकाल में या पेशों का पेड़ आपको कहां पर मिलेगा कैसे या दस कडोरों का धन आप श्रभी को मिलेगा मालेक्षमी का अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों सबसे वीसेज जानकारी हम आप श्रभी को बता दे कि इस धन को प्राप्त करने के लिए आपको कुछ बातों का बहुत यदा विसेज ध्यान रखना होगा अगर आप इन बातों का थोड़ा अशावी ध्यान नहीं रखेंगे तो दोस सुरेंगा इस पřलंप कर धन की बाती है तो बॉस्तों थेक्व माललक्षमी क क्या वाश होता है जहांपर शुक श्रांति होता है जहां पर शुक्षवीदायन होती है दोसमार को बता दें कि जिसके घर में शुक्षवीदाये होतीdock यकीर मानी उनके घर में मालक्षमी का वास अवशी होता है तभी तो वहाँ पर मा शुक्षुदाय होती है तभी तो उनके घर में खुशिया जगमागाती है जिया दोस्तों अगर आपके घर में खुशिया नहीं है अगर आपके घर में प्रिशानिया ज़री है तो दोस्तों आपको च्र Запाल आपको अपनी जनकाल में क्या करना है कि मांलक्ष्मी को प्रेशने के लिए करने के लिए आपको शुक्रवार की दिन मांलक्ष्मी की Aa कुछू उपाय। को करना चाहिए जिए दोस्तों शबसे बड़ी और शबसे महत्पुन चीज है तब दोस्तों आपको यह धन या पेशा मिलेगा इसको ब्रांदे उसमाप शबी को बता दें कि यह जो धन है यह आपके अलिए ही है लेकिन दोस्तों इन्हें प्राप्त करने के लिए भी मालक्ष में हमेशा अपने भक्तों की जुनकाल में बहुत ही बड़े बड़े चमतकार करते हैं कुछ इसे श्रंके देते हैं कि उनके जुनकाल में पूरी तरह बदलाव हो जाते हैं जे दोस्तों कई बार तो मालक्षमी का एशा चमतकार हुआ है कि देखते ही देखते कई लोग का दिन बदल गए हैं। दिन दुगनी रात चोगनी तरक्य करने लगते हैं। जै दोसों और आपके भी जुनकाल में एशे ही प्रस्तिती का निर्मान श्वेंग मालक्षमी करने वाले हैं। जे दोस्वों और या पेड़ की नीची जो पेशा है आप शवी को पराप्त होने वाले हैं जे दोसों शब्से पर दोस्वों आप शवी को बता दे कि मालक्ष्मे के कुछ शंकितों को आप शमझें जे दोस्वों अगर आपके शाम किशमें आपके घर में हला गुला होता हो या पीर आच पास में हला गुला होता हो। जो कि आप पूज़ा के हस्तान पर कहीं पर बेठते हो। अगर आपको शुनाई देता हो। तो तो दोसों पूज़ा आपका शफल नहीं होगा। मालक्ष मिनिद प्रशन शंतूष नहीं होगी। ुँएं अपकों कि अपनिल्टा करें कोई बीया अपने घर में करें कोई सुब्रमांगले करें।। लाटीं करें किसे काल najयां पर कुल्डा जो ताह सवाय के हो वह आपके आत्मा है। आपक और आपका मथ्म, श्व्यग माग्ष्मी के पाश शमर्पित रहना चाहिए इंसे मालक्षमी परईशन्थ होगी शाथी आपके भागे को भी चमतिका देगी इन बातों का विक्राल आपको आपको जोनकाल पर रखने है तब ही यह धण आपको प्राप्त होब सकते हैं उल्हाइचव Sol शर्दा शुवी भक्तों के शर्दा शुवी प्रशन हो जाते हैं लेकि दोस्तों शर्दा शब से बड़ी चीज है कि अपने शाफ शफाई और अपने घर की स्वक्सता पर आप ध्यान दें शाफ शुत्रे अस्थानों पर ही मा लक्ष्मी का वास होता है तभी दोस्तों आपके घर में भी पेशों की बड़त्री होगी तभी आपके घर में बरक्कत होना भी प्रारम हो जाएगा जे दोस्तों अगर आप अपने नुकाल में इन शबी बातों का ध्यान नहीं तकते थे तो दोस्तों आज शेही रखना प्रारम कर दें दोस्तों यकीन मानिए मा लक्ष्मी का वास आपके घर पर अवश होगा जे दोस्तों तो आई दोस्तों उसके उप्रांद बात करते हैं कि केशी या पेड के नीचे का धन आपको मिलेगा या पेड कहां पर है केशी आप जखाई दे दोस्तों यकीन मानिए वह पीड आपके किश्मत के ताले को खुलने वाले पेड शाविद होंगे जड़ों सो अगर इश्कौन में आपके कहीं नीम का पेड दिख जाए तो दोस्तों वह तो मालक्ष्मी का शब्से बड़ा घर है जड़ों सो यकीन मानिए आप आपके जीवन को ही बदल देगा लेकिन दोस्तों आपके पहचान सकते हैं कि कौन से पेड की निचे या धन है कि आपने प्राप कर सकते हैं आकिर आपको यह में कौन सी शावदिया रखना चाहिए शवी जानकारियों को दोस्तों जान ले तभी यहां चीज आपके उपर काम क बदा दे कि अपने मन को शाप कर ले अपने हिर्दय को शाप कर ले और सचे मन से शुभा उठकर मालक्ष्मी के मंत्रों का अपस जाप करें जैंगर आकके घर में गंगा जल है तो दोस्तों उन्हें लेकर शुभा उठकर अपने आपको पवित्र करकर दोस्ट उठ जाए साम ने जो भी पेड़ दिखाई दे उसकी सामने आपको से ले जाना है जो कि कोई भी आपको जाते शमय देख न पाए। दोसों यह शमी आप प्रातर काल के शमय में जा सकते हैं। जो के दोस्तों धन की और आपको खिसता तला जाएगा तो दोस्तों आपके घर से पस्टमी और उत्री कोन में जो भी पेड़ दिखाए दे दोस्तों उनके शामने आपको जाना है और दोस्तों जाते ही आपको अपने हाथों में थोड़ा शा शिंदूर लेना है और एक फूल लेकर जाना है जिए दोसों और जाते उस पेड़ के निवी आपको एक हाथ का गड़ा कर देना है जिए दोसों और ध्यान दखिएगा यहांगा दोसे अन्वा technique करने के बाद उश पर एक लोटा पानी रख दे ज दोसों एक फूल और यह शुआट तूर दें तूरन चुप साब घर चले आए पैर को पीछे करके दोस्तों और मुर्ने के बाद आपको दोबारा पैड की तरब देखना नहीं है जो दोस्तों और घर चले आना है और अगली शुबह आपको जा कर देखना है कि वह फूल और सिंदर उस गड़े में है तो दोस्त व्यक्ति हुआ उसे देख न पाई जब अगर कोई व्यक्ति देख ले अगर कोई व्यक्ति आपको यह करते समें टोक देगा तो दोस्तों आपका काम भी खराब हो शकता है तो दोस्तों ध्यान रखिएगा कि जब भी आप उस पेड़ की रीचे जाए जब भी आप इसे में मिल जाएं तो दोस्तों कभी भी आपने जकाल पर गफ्थ ना कजीगा कि दृस्तों अगर आपने इस पेफे को पराप्ट कर तर हो दाएंगी और यह पेशों का घर्चा तो तुरत और जाएगगा दुरू सब्सकून करें और ना इस में सब्सक्ता बारे में किसा को अ क्ड 된 को इन पेसों प्रक्त कर लेर शातित साथ को बता दे कि शमिश mail उस्तानों में माप रशिवास करें मन्दिर बन वाएं डैबात को दोस्तों मालक्ष्मी ही आपके जीवन को बनल स्कती है जो कि आपके भग वह पर चमका शकती है शाथिसाद दोस्वों आप शुख बता दें कि या धन प्राप्त होने के बाद आपको कौशे विश्चेश बातों के आध्यान रखना है दोस्वों सुकरवार की दिन आपको तीन कुवारी लड़केों को घर में बुला कर उन्हें प्रेम उन्हें प्रेम श तीन शुक्रवार तक करते रहना होगा जी दोसों दोसों उमीद करते हैं आज कर यह वीडियो आपको प्रशंद आया है तो दोसों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूले धन्यवाद